आज हम फिर से एक बहुत ही बढ़िया fertilizer लेके आए हैं जो पौधों के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है। और इस वक्त मेरा कोई भी पौधा डोरमेंसी में नहीं गया, जो पक्के प्लांट है मैं खासकर उनका बहुत ध्यान रख रही हूँ। सीज़न के फ्लावर तो हमारे चलते ही रहते हैं और ये एक हमने fertilizer बनाया हुआ है hibiscus के लिए। कल मैं अपराजिता के ऊपर लेकर के आई थी और आज इसके ऊपर मैं लेकर के आई हूँ। तो आज का जो हमारा टॉपिक बहुत एक बढ़िया होने वाला है, आप वीडियो को पूरा देखें, एंड तक देखें, ये कैसे बनाया है और कैसे इसको देना है वो मैं बताने वाली हूँ। मेरे सारे पौधों में मैं आपको दिखाने वाली हूँ अभी कि इनके अंदर नई कलियाँ आ रही हैं, नई रूट्स आ रही हैं, नई पत्तियाँ आ रही हैं। मोस्टली पौधा डोरमेंसी में चला गया है, लेकिन मेरे सारे के सारे पौधे एक्टिव हैं जो नई रूट्स बना रहे हैं, नई पत्तियाँ बना रहे हैं और नई कलियाँ बना रहे हैं। तो हमें पता कैसे चलता है डोरमेंसी में पौधा हमारा गया कि नहीं गया? जब हमें पता चलता है कि जैसे नई नई कलियाँ हमारी बननी शुरू हो गई हैं पौधों में और नई ग्रोथ आ रही है पौधों में, पत्तियाँ नई नई पत्तियाँ निकल रही है, नई टहनियाँ निकल रही है, नई फूट्स निकल रही है, रूट्स निकल रही है, तो तब हमें मालूम पड़ जाता है कि हमारा पौधा डोरमेंसी में नहीं गया, हमारा पौधा बहुत एक्टिव है। ठंड बढ़ती जा रही है, ज़्यादा से ज़्यादा आप अपने पौधे के ऊपर आप सर्दी से बचाने का सबसे पहले सर्दी का जुगाड़ आप करेंगे कि पौधों को बिल्कुल इकट्ठा रखें और गैप ना करें उनके अंदर, एक दूसरे के अंदर सटा के रखें। हो सके तो ऊपर ग्रीन नेट लगाएं, ग्रीन नेट नहीं लगा सकते तो पौधों को एक दूसरे के अंदर सटा के रखें। ये देखें इसमें कलियां बन रही हैं और नई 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 इसके अंदर नई पत्तियां निकल रही हैं, नई नई जो ग्रोथ है वो निकल के आ रही है। अभी देखें पत्तियां बन रही हैं और नई कलियां भी निकल निकल के अभी इनमें आ रही है। तो इसलिए ये पौधा मेरा अभी डोरमेंसी में नहीं गया, फ्लावर ऐसे ही एज it is खिल रहे हैं इनके ऊपर। ये नई नई देखो, अभी अगर आप कटिंग से भी इस पौधे को लगाना चाहेंगे तो इस वक्त ये पौधा बिल्कुल इजी लग सकता है कटिंग से। ये देखें नई पत्तियां इसमें भी निकल रही हैं और इसके अंदर तो बहुत सारे फूल आए हैं, इसकी बहुत सारी वीडियो बनाई है मैंने। और अब भी इसको मैंने उस पर रखा हुआ था कि इसकी मैं कलियां बनने नहीं दे रही थी क्योंकि इसने बहुत सारे फूल दिए हैं तो इसका रेस्ट मोड भी होता है। ये देखें कितनी सारी कलियां इसमें भी बनी हुई हैं hibiscus में। और कैसे इसका ख्याल आप रख सकते हैं, ऐसे ही आप भी रख सकते हैं। ये जो मैंने fertilizer बनाया है ये बहुत ही बढ़िया है। ये पीछे जो पीले पत्ते हो रखे हैं, मैंने कल दिखाया था ये पौधा, और हनी स्कल का पौधा है ये। और इस वक्त इसमें इसको मैंने पानी नहीं दिया था कई दिन, ये दिखाने के लिए कि ये पौधे भी मेरे डोरमेंसी टिकोमा के, ये भी डोरमेंसी में नहीं गए। मेरे ऑल राउंड ऑल जितने भी पौधे हैं वो कोई भी अभी इस वक्त डोरमेंसी, सभी के सभी पौधे एक्टिव हैं। राखी बेल पे भी जो पैशन फ्लावर है उसके ऊपर भी फ्लावरिंग हो रही है मेरे यहाँ।
अपराजिता है, इसके थोड़े से पत्ते अभी पीले हुए हैं, ये छोटा पौधा है, इसको मैं लगी हुई हूँ बचाने के लिए, लेकिन ये भी अभी बहुत एक्टिव है पौधा और इस पे वाइट कलर के फूल आते हैं। इसके पत्ते अभी आपको इसलिए लग रहे हैं ये पीले क्योंकि इस वक्त डायरेक्ट धूप इनके ऊपर लग रही है। और हमें यही पता चलता है कि जब आपकी रूट्स पौधे साइड से बनाना शुरू कर दे और वो रूट बहुत अच्छे से ग्रोथ आपकी कर रही है तो समझ ले आपका पौधा बहुत अच्छे से चल रहा है और ये बहुत एक्टिव है। तो ये स्प्रे मैं जो कर रही हूँ, ये कुछ हमने स्प्रे करना है, कुछ हमने रूट्स में डालना है और इसकी गुडाई हमने सबसे पहले हमने गुडाई करनी है। तो मैं एक दिन पहले से ही प्रोसीजर शुरू कर देती हूँ। जैसे आजकल ये मूंगफली का छिलकों का कोई fertilizer बना रहा है, कोई किसका, ये देखे कितनी बढ़िया सी ये रूट चल रही है इसकी। तो इसका मतलब है पौधा कोई भी डोरमेंसी में मेरा नहीं है। ये पैशन फ्लावर के भी मेरे फूल आए हुए हैं। तो अब आप सोचेंगे ये जार मिक्सी वगैरह इसका मैं क्या करने वाली हूँ, क्या यूज़ किया है हमने। तो ये मैंने इसके अंदर कोयले पीसे हैं, दो कोयले मैंने लिए थे चूल्हे वाले और वो कोयले पीसे हैं। अब कोयला कितना बेनिफिशियल है आपको पता है और इससे हम दांत का भी मंजन करते थे और अभी भी करते हैं, जो गांव में देहात में है वो लोग करते हैं। तो इसको मैंने पीसा है, कोई मिक्सी ख़राब होने वाला नहीं है, बल्कि इसके ब्लेड और मजबूत होते हैं। तो ये मैंने एक मिश्रण आज तैयार कर लिया, कल तैयार किया था इवनिंग में, क्योंकि इसको हमने फुल नाइट रखना होता है। और बहुत ही बढ़िया बढ़िया ये फ्लावरिंग करने वाले हैं आपके पौधे, बिल्कुल भी डोरमेंसी में नहीं जाएंगे, आप इसको यूज कर सकते हैं। अब ये देखें, कुछ छिलके मैंने मूंगफली के लिए हैं जिनको मैंने पीस लिया है और पीस के इसका बहुत अच्छा सा एक मिश्रण मैंने तैयार कर लिया है। दूसरा मैंने लिया है कॉफ़ी। अब कॉफ़ी में भी आपको मालूम है कितने सारे इसके अंदर वो पाए जाते हैं, ये सब मैं हर कोई हर वीडियो में रिपीट करता है। तो ये हमने एक पूरा का पूरा बाकेट इसके अंदर ये पूरा मिश्रण हमने तैयार किया हुआ है। लेकिन हम जब भी मिश्रण बनाते हैं बहुत पतला आपको मिश्रण बनाना है, बहुत ज़्यादा आपको गाढ़ा मिश्रण इसका हमने नहीं बनाना, क्योंकि जितना गाढ़ा मिश्रण रहेगा वो हमारे पौधे को नुकसान दे सकता है। तो आप हर तरह के पौधे में दे सकते हैं। आप चार पाँच दिन उसको सुखा के रखें पौधे को, उसके बाद आप हर तरह के पौधे में इस मिश्रण को आप दे सकते हैं, जो बन के एक बहुत बढ़िया सा बन जाता है। अब ये देखें हमने कॉफ़ी ली है और इसमें जो हमारा है ये पोटाश है और कुछ मैंने डीएपी के दाने लिए हैं, पाँच से छः दाने, और ये मूंगफली का छिलका है जो मैंने ये पानी इसका हमने बना लिया है। इसको मैंने ओवरनाइट ओवरनाइट घोल के रखा हुआ था, जो एक बहुत बढ़िया सा मिश्रण हमारा बन चुका है। आप मूंगफली के छिलके को वैसे भी भिगो सकते हैं, कोई उसमें वो दिक्कत नहीं है, तो उसको भी आप भिगो के रात भर आप रख सकते हैं और मॉर्निंग में आप इसको यूज कर सकते हैं। तो मैंने ये कल पूरा भिगो दिया था, अब आज इसको हम देने वाले। देखें पौधे की ऐसी हालत हो रखी है, क्योंकि मेरा रोड पे घर है तो नीचे मैंने रखा हुआ है तो डस्ट बहुत जाती है। तो एक दिन पहले हमने प्रिपरेशन क्या करनी है, पौधों की गुडाई करनी है और जो मैंने मिश्रण बनाया मूंगफली के छिलके का, उसको हमने इनके ऊपर, इसके अंदर मिलाना है। हमने ये मैं ये ले रही हूँ, हमें मतलब एक आप आइडिया ले लेना हाथ का, मैं तो एक हाथ का आइडिया ले लेती हूँ। तो इस मिश्रण को मैंने खुरपी से इसको गुडाई करके और इसके अंदर इस मिश्रण को पूरे को मैंने डाल दिया है। जितने पौधों में आपको पानी देना है ये खाद वाला, उतने ही पौधों में आपको इसको डालना है। ये मॉर्निंग की, ये मेरी जो है एक दिन पहले की है और देखिए कितनी भुरभुरी मिट्टी हो रखी है। ऐसे ही आपको मिट्टी करनी है। अगर आप ओवर वाटरिंग करेंगे, ओवर वाटरिंग से आपके पौधे मरेंगे। तो ओवर वाटरिंग पौधे के अंदर बिल्कुल नहीं करनी, ऐसे ही सिंपली आपको रूट्स में डालना है और मिला देना है। अब ये रात कल शाम को मैंने डाला था तो ये पूरी रात इनका जो इनका मिश्रण था या जो कुछ भी इसके अंदर था वो सारा इन्होंने पौधों ने मिट्टी के अंदर मिल गया। दूसरी चीज़, आप मूँगफली के छिलके को जैसे अगर ऐसे डालेंगे ना तो इससे आपके पौधों पौधे ठंड से भी बचे रहेंगे, क्योंकि ये एक लेयर बनाता है और लेयर बना के आपके पौधों को रूट्स में ठंड नहीं होने देता। अब इसमें मैंने पोटाश और आपका एन पी के उन्नीस उन्नीस और आपका जो कॉफ़ी का था, ये तीनों चीज़ें और कोयला, ये मैंने सारी चीज़ें इसके अंदर तीनों चारों चीज़ें का मिश्रण मैंने इसके अंदर डाल के रात को रख दिया। और फिर उसके बाद मैंने शुरू में जो दिखाया है, आप पौधे में ऐसे कर करके आप पौधे में दे सकते हैं और फिर देखें आपका पौधा कैसे हंसेगा, खेलेगा, खिलेगा। तो ऐसे ही छोटे-छोटे टिप्स मैं लेकर के आती रहूँगी, आप भी ऐसे यूज़ ऐसे ही टिप्स और ट्रिक मैं लेकर के आती रहूँगी, क्योंकि ये आजमाए हुए हैं, आप अपने परमानेंट प्लांट में कैसे भी दे सकते हैं। और फिर उसके बाद आपको ऐसे अपने पौधों में देना है और उसके बाद देखना आपका पौधा बिल्कुल भी डोरमेंसी में नहीं जाएगा, ये पौधा एक्टिव रहेगा। और ऐसे ही आपकी पत्तियाँ नई नई जब पत्तियाँ आएंगी तो समझ लेना आपका पौधा बहुत एक्टिव है और जो रूट से बहुत अच्छे से चल रहा है। इसकी भी आप कलम भी बना सकते हैं और इसको आप ग्रो भी कर सकते हैं। कि कहते हैं ना सर्दियों में कलम लगती नहीं है, बिल्कुल लगेगी क्योंकि आपका पौधा बिल्कुल एक्टिव है। तो ये है, अब मैंने ये बनाया है। इसको अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और ऐसे ही अपना प्यार बनाए रखें। Thank you so much video देखने के लिए। Love you all, God bless you all. ऐसे और इसी पानी को फिर आप स्प्रे भी कर सकते हैं, लेकिन स्प्रे करने के लिए आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, इस पानी को आपको छानना है, छान के तब आप इसको बोतल में भरना है। ऐसे आप यूज़ नहीं करना। अगर ऐसे आप यूज़ करेंगे तो ये क्या होगा, इसका जो वो है वो जो इसमें ये पाइप लगी हुई है ये इस ब्लॉक हो जाएगी। और आपके कितने भी पक्के पौधे हैं, जितने भी प्लांट्स हैं, आपको लगता है कि ये डोरमेंसी में जा रहे हैं पौधे, तो उनके अगर जा चुके हैं तब कोई भी खाद आपको नहीं देनी, ये बात का आपको ध्यान रखना है। मैं बार-बार बताती हूँ, अगर आपके पौधे डोरमेंसी में जा चुके हैं, पत्तियाँ झड़ रही है, पीले हो चुके हैं, अगर ऐसे एक्टिव आपका पौधा है तभी आपको देना है, नहीं तो आप अभी कोई भी चीज़ उसमें ना डालें, स्किप कर दें, सिर्फ पानी दें।